हेलो एवरीवन, कल के लिए Bank Nifty एंड निफ्टी के trading levels देख लेते हैं। निफ्टी एक कंसोलिडेशन में है, ऊपर से और नीचे से ट्रेंड लाइन आ रहा है। अगर कल निफ्टी 17,900 के नीचे बेयरिश पैटर्न बनाता है विथ बेयरिश ऑर्डर ब्लॉक, तो नीचे 17,740 तक आ सकता है, जो कि सपोर्ट है। और अगर निफ्टी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, ब्रेक करने के बाद रीटेस्ट करके फिर नीचे आता है, तो एक अगेन डाउनसाइड का ट्रेड मिल सकता है। और अगर 17,900 को ब्रेक करके सस्टेन करता है 15 टू 20 मिनट्स, तो निफ्टी में एक अप मूव मिल सकता है। कल ज़्यादातर इस लेवल के नीचे कंसोलिडेट करके नीचे आने का चांसेस ज़्यादा है। Bank Nifty के trading levels देख लेते हैं। Bank Nifty एक कंसोलिडेशन में है एंड लास्ट दो दिन से एक रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। आज भी दिन भर इसी रेंज पर कंसोलिडेट हुआ है। तो अगर जब तक कल Bank Nifty यहाँ से ऊपर के तरफ ब्रेकआउट नहीं देता है, 41,720 अगर ब्रेक करता है तो ही बुलिश होगा। और अगर Bank Nifty यहाँ पर ब्रेकडाउन देता है, 41,380 को ब्रेक करता है, then our first target will be 41,100।